बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हमारी जो वीडियो का टॉपिक है वो real estate से है। बहुत सारे लोगों ने इन्वेस्ट किया, बहुत सारे लोग real estate के अंदर भी पैसा बाउंड करके बैठे हुए हैं। जैसे डॉलर के ऊपर कैप लगा हुआ था, वैसे ही कुछ real estate का हाल है Pakistan में। जो प्रॉपर्टी इन्वेस्टर्स हैं बहुत ज़्यादा पैसा लगा के बैठे हुए हैं, खासकर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का बहुत ज़्यादा पैसा स्टक है Pakistan में, खासकर प्रॉपर्टीज़ के अंदर। तो 2024 के लिहाज से real estate के ऊपर क्या पेशन गोइयाँ हैं और real estate का जो तबका है वो कितनी ज़्यादा ग्रोथ पकड़ेगा और Pakistan में जो हुकूमत बन रही है और जितने भी हुकूमतें बन जो आज़ाद उम्मीदवारान की अक्सरियत के बाद जो नई हुकूमत बनेगी उसका क्या विजन होगा और मईशत का रोड मैप क्या है Pakistan की मईशत में आने वाले दिनों में real estate का मुस्तकबिल क्या हो सकता है। देखिए जी, सबसे पहले तो आप बात करें real estate में जो जेन्युइन लोग हैं ना, जो सही एनालिसिस करते हैं, मैं आपको चीज़ बताऊंगा फैक्ट के साथ। देखें, अगर आपने real estate के अंदर प्लॉट खरीदा हुआ है, अपार्टमेंट खरीदा हुआ है, कोई घर बनाना चाह रहे हैं, घर बनाकर सेल करना चाह रहे हैं, या आपने किसी सोसाइटी के अंदर प्लॉट इन्वेस्टमेंट की थी लेकिन आज तक वो आपका जो प्लॉट है वो स्टक है, वो आपको उतना रिटर्न नहीं दे पाया, तो आने वाले दिनों में क्या real estate के अंदर ग्रोथ बेहतर हो सकती है? क्या real estate के अंदर जो टैक्सेस की वजह से प्रॉपर्टी का काम बहुत ज़्यादा नीचे आया, क्या ये काम ऊपर जाएगा? क्या मजीद हुकूमत जितने भी टैक्सेस लगाए इनमें कमी करेगी? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इस वक्त Pakistan मईशत के उस दुराहे पर खड़ा हुआ है कि जहाँ पर हमारी जो हुकूमतें हैं उनके जितने भी अखराजात हैं वो टैक्स से निकलेंगे और टैक्स रिफॉर्म्स करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और टैक्स नेट में लाने के लिए लोगों को हुकूमत कोशिश कर रही है, क्योंकि ये वो काम थे जो आज से 25 से 30 साल पहले हुकूमतों को करना थे, लेकिन अब क्योंकि सर पर आन पहुंची है और इसके बाद Pakistan के पास कोई चारा नहीं है अपनी रेवेन्यू को बढ़ाने के लिए, हुकूमतों को हुकूमत चलाने के लिए, तो वो टैक्सेस लगाएंगे। अगर आप एक प्रॉपर्टी इन्वेस्टर हैं तो रियलिटी को एक्सेप्ट करना चाहते हैं तो ये याद रखिएगा कि कौमी असम्बली में किसी भी पार्टी की वाज़ेह अक्सरियत अभी तक सामने ना आने से जो अरसा दराज से Pakistan की जो मईशत है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो का शिकार है और रिफॉर्म्स का एजेंडा एक बार फिर चैलेंजिंग शक्ल इख्तियार कर गया है। इम्कान ये है कि नई हुकूमत मुआशी कामों को चलाने के लिए वही पुराने तरीके आजमाएगी और एनर्जी की कीमतों में इजाफा करके अपने मामला चलाने की कोशिश करेगी, जिसके नतीजे में Pakistan के अंदर महंगाई में इजाफा होगा। अब दूसरी ये है कि Pakistan को आईएमएफ की तरफ से ज़्यादातर जो टैक्सेस लगाने की बात हुई है वो हुई है real estate के अंदर। यानी अगर Pakistan के अंदर आने वाले दिनों में आप देखें तो आईएमएफ से जान छुड़ाने के लिए Pakistan को टैक्स रिफॉर्म्स करना होंगे और ज़राअत और real estate के ऊपर टैक्सेस लगाना होंगे, क्योंकि ये आईएमएफ की तरफ तरफ से भी तजवीज़ है और Pakistan की हुकूमतों की तरफ से भी तजवीज़ है कि real estate और ज़राअत के ऊपर टैक्स लेगा। अब real estate के ऊपर टैक्सेस का सबसे ज़्यादा नुकसान होगा वो होगा इन्वेस्टर को। मिसाल के तौर पर अगर आप अभी Pakistan में टैक्सेस की बात करें तो प्रॉपर्टी में टैक्सेस की वजह से प्रॉपर्टी का काम बहुत ज़्यादा स्लो हुआ। अब जो बंदा टैक्सेस बहुत ज़्यादा पे कर रहा है उसका रिटर्न तीन साल के बाद अगर मिल रहा है उसके ऊपर डबल टैक्स दे रहा है, that means कि उसका रिटर्न, रेट ऑफ रिटर्न कुछ नहीं है। Real estate के अंदर जो इन्वेस्टमेंट अभी बहुत ज़्यादा फायदा दे रही है वो सिर्फ ये है कि रेंटल इनकम अगर आपको मिल रही है, रेंटल इनकम आपको बचा रही है इन्फ्लेशन से। वरना अगर आप एक प्लॉट के मालिक हैं और आपको पिछले दो साल से Pakistan में प्लॉट को सेल करने का जो है वो नुकसान हो रहा है या प्लॉट को सेल करना आपके लिए मुश्किल हो रहा है, तो आप समझ लें कि आने वाले दिनों में जो real estate है इसके ऊपर मजीद टैक्सेस लगने वाले हैं। ये मैं डरा नहीं रहा, अगर आप being as a property investor भी आप सोच रहे हैं कि आपका जो प्लॉट है उसमें बहुत ज़्यादा फायदा होगा, देखें इकोनॉमी को बहुत सारे चैलेंजेस का सामना है। Real estate ज़्यादातर खड़ी है आपकी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के ऊपर, जितने बड़े बड़े हाउसिंग सोसाइटीज़ के प्रोजेक्ट्स हैं वो आपके खड़े हुए हैं कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स की बेस के ऊपर, और कंस्ट्रक्शन मटीरियल आपका तब महंगा होता है जब आपका डॉलर महंगा होता है। और Pakistan के अंदर आप देखें तो पिछले दो से तीन महीनों में डॉलर हमने कैप तो ज़रूर किया, लेकिन अब मार्केट के अंदर जो मार्केट में अंदर बातें हो रही हैं, जो बहुत सारे लोग बात करें वो ये है कि Pakistan में आने वाले दिनों में महंगाई में इजाफा होगा। आप देखें, पाकिस्तानी रुपया मुख्तसर मुद्दत तक डॉलर और दूसरी गैर मुल्की करेंसियों के मुकाबले में स्टेबल रहा है, लेकिन गैर यकीनी सियासी सूरत हाल के तहत अगर आप स्टॉक मार्केट और पाकिस्तानी यूरो बॉन्ड्स को देखें तो वो दबाव का शिकार हैं। और देखें, दूसरी बात यह है कि जो भी हुकूमत बनाएगा उसको मुआशी इस्तेहकाम और मुल्क की तरक्की को मुमकिन बनाने के लिए नया प्रोग्राम हासिल करने के लिए I am F के पास जाना पड़ेगा। I am F से जान छुड़ाने के लिए Pakistan को टैक्स रिफॉर्म्स करने होंगे, ज़राअत और real estate पर टैक्सेस लगाना होंगे, लेकिन Pakistan की जो अशराफिया वो खुद पर टैक्स कैसे लगने देगी? हुकूमती लाइन लॉसेज और बिजली चोरी रोकने के बजाय बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे करने को हुकूमतें तरजीह देंगी, जिससे क्या होगा, Pakistan एक और सियासी अदम इस्तेहकाम बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। अगर सियासी इस्तेहकाम ना आया तो स्टॉक मार्केट और यूरो बॉन्ड्स की कदर गिर जाएगी और मुआशी इस्तेहकाम और I am F से ताल्लुकात नई हुकूमत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज होंगे। तो अगर आप एक प्लॉट के मालिक हैं और आप एक इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं या आपने कोई प्लॉट खरीदना है तो इन चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए real estate के अंदर इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। बाकी real estate एक ऐसी इन्वेस्टमेंट है, लॉन्ग टर्म आपको फायदा देती है, शॉर्ट टर्म में अभी real estate में आप इन्वेस्ट नहीं करें। मजीद इस तरह की अपडेट्स के लिए जुड़े रहें PakistanandWorldTv के साथ। इंशाअल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।